Education hub चैनल में आपका स्वागत है। आज जानेंगे पादप हार्मोन्स के बारे में। पादप हार्मोन से संबंधित जितने भी तथ्य बनते हैं उसके बारे में जानेंगे। और पादप में अर्थात वनस्पति में पेड़ पौधे में जितने प्रकार के हार्मोन्स होते हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे। पौधों को जैविक क्रियाओं के बीच समन्वय स्थापित करने वाले रासायनिक पदार्थों को पादप हार्मोन्स या फाइटो हार्मोन्स कहते हैं। अर्थात पौधों को जितने भी क्रियाएं करनी होती है, जैसे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, पौधों में वृद्धि या छोटा होना, फूल लगना, फल का पकना, फल बनना इत्यादि जितने भी जैविक क्रियाएं हैं उनके बीच समन्वय स्थापित करने के लिए कुछ रासायनिक पदार्थों की आवश्यकता होती है, जिसे पादप हार्मोन्स या फाइटो हार्मोन्स कहते हैं। ये पौधे के विभिन्न अंगों में बहुत लघु मात्रा में पहुंचकर वृद्धि एवं अनेक उपापचयी क्रियाओं को नियंत्रित एवं समन नियंत्रित एवं प्रभावित करते हैं। इनके संश्लेषण का स्थान इनकी क्रियाएं क्षेत्र से दूर होती है एवं ये विसरण द्वारा क्रिया क्षेत्र तक पहुंचते हैं। अर्थात इसमें ये पादप जो हार्मोन्स रहते हैं ये विसरण विसरण द्वारा अपने अंतिम स्थान पर पहुंचते हैं। बहुत से कार्बनिक यौगिक हैं जो पौधों से उत्पन्न नहीं होते, परंतु पादप हार्मोन्स की तरह ही कार्य करते हैं। उन्हें भी वृद्धि नियंत्रक पदार्थ कहा जाता है। रासायनिक संगठन तथा कार्यविधि के आधार पर हार्मोन्स को निम्नलिखित वर्गों में विभाजित किया गया है। पादप हार्मोन्स जो रहते हैं पौधों के वृद्धि या पौधों का बौना होना या पौधों में अधिक वृद्धि होना, फल का पकना, फूल लगना इत्यादि जितने भी जो रसायन जो क्रियाएं होती है, जैविक क्रियाएं, उसके संचालन के लिए पादप हार्मोन्स की ज़रूरत पड़ती है। देखते हैं कितने प्रकार के पादप हार्मोन्स पाए जाते हैं। इसमें पहला है ऑक्सीजन ऑक्सीजन, दूसरा है जिब्रेलिन, तीसरा है साइटोकाइनिन, चौथा है एब्सिसिक एसिड, पांचवा है एथिलीन, छठवां है फ्लोरो फ्लोरोजीन्स, सातवां है ट्राउमेटिन। इसके इस सातों के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। जितने भी तथ्य इनसे बनते हैं उसके बारे में जानेंगे।
पहला है ऑक्सिन। ऑक्सिन की खोज जो है 1880 में डार्विन ने की थी। यह पौधों की वृद्धि को नियंत्रित करते हैं। इसका निर्माण पौधों के ऊपरी हिस्से में होता है, अर्थात शीर्ष हिस्से में इसका निर्माण होता है। ऑक्सिन कार्बनिक यौगिकों का समूह है जो पौधों में कोशिका विभाजन तथा कोशिका दीर्घन में भाग लेता है, अर्थात कोशिका का विभाजन करके यह वृद्धि को नियंत्रित करता है। इंडोल एसिटिक एसिड एवं नेफ्थलीन इसके प्रमुख उदाहरण हैं। तने में जिस ओर ऑक्सिन की अधिकता होती है उस ओर वृद्धि अधिक होती है। जड़ में इसकी अधिकता वृद्धि को कम करती है। ऑक्सिन हार्मोन्स के कार्य। ऑक्सिन हार्मोन्स के कार्य होता है कोशिका दीर्घन द्वारा स्तंभ या तने की वृद्धि में सहायक करना। दूसरा है ये जड़ की वृद्धि को नियंत्रित करते हैं। ये बीज रहित फल के उत्पादन में सहायक होते हैं। पत्तियों के झड़ने तथा फलों के गिरने पर ऑक्सिन का नियंत्रण होता है। गेहूं एवं मक्का के खेती में ऑक्सिन खरपतवार नाशक का कार्य भी करता है। ऑक्सिन हार्मोन्स के कार्य ये चारों हैं। अगला देखते हैं जिब्रेलिन्स हार्मोन्स। इसकी खोज जो है जापानी वैज्ञानिक कुरोसावा ने 1926 में की थी। जिब्रेलिन एक जटिल कार्बनिक यौगिक है जिसका मुख्य उदाहरण है जिब्रेलिक एसिड। यह बौने पौधों को लंबा कर देती है। जिब्रेलिन बौने पौधों को लंबा कर देती है और यह फूल बनने में सहायक होता है। इससे पहले हमने देखा ऑक्सिन जो है फल लगने में सहायक होता है और पकने में सहायक होता है, जबकि जिब्रेलिन हार्मोन्स फूल बनने में मदद करता है। यह बीज की प्रसुप्ति भंग कर उसको अंकुरित होने के लिए प्रेरित करती है। अर्थात कोई बीज जो है अभी उग नहीं रहा है तो जिब्रेलिन हार्मोन्स डालने पर वह बीज उग जाता है। इसके कार्य के बारे में जानते हैं जिब्रेलिन हार्मोन्स के कार्य। जिब्रेलिन कोशिका विभाजन तथा कोशिका दीर्घन द्वारा तने को लंबा बनाने जिससे कारण पौधे वृद्धि आकार के हो जाते हैं, वृहद आकार के हो जाते हैं। अर्थात कोई पौधा छोटा है तो जिब्रेलिन हार्मोन डालने पर वह लंबा हो जाता है। अगला है जिब्रेलिन हार्मोन्स का प्रयोग करके बीज रहित फलों का उत्पादन किया जाता है।
जिब्रेलिन हार्मोन्स बीज, बीजों के अंकुरण में भाग लेते हैं। बीजों की सुसुप्तावस्था को भंग करके उन्हें अंकुरित होने के लिए प्रेरित करता है। अगला देखते हैं साइटोकाइनिन हार्मोन्स। साइटोकाइनिन हार्मोन जो है क्षारीय प्रकृति का होता है, अर्थात यह एसिड नहीं है, क्षारीय है यह। इसकी खोज जो है 1955 में मिलर नामक वैज्ञानिक द्वारा किया गया था, परंतु इसका नाम जो है लिथाम ने किया है। यह आरएनए एवं प्रोटीन बनाने में सहायक होता है। साइटोकाइनिन जो होता है आरएनए और प्रोटीन बनाने में सहायक होता है। साइटोकाइनिन एक संश्लेषित साइटोकाइनिन है, सॉरी काइनेटिन एक संश्लेषित साइटोकाइनिन है। साइटोकाइनिन का संश्लेषण जड़ों के अग्र सिरों पर होता है, जहां कोशिका विभाजन होता है। साइटोकाइनिन के कोशिका विभाजन के कारण ही जड़ जड़ जो रहता है बढ़ता है और कोशिका विभाजन में सहायक होता है तो साइटोकाइनिन हार्मोन्स। देखते हैं साइटो साइटोकाइनिन हार्मोन्स के कार्य के बारे में। साइटोकाइनिन कोशिका विभाजन के लिए एक आवश्यक हार्मोन्स है। यह ऊतकों एवं कोशिकाओं का विभेदन का कार्य करती है। साइटोकाइनिन पार्श्वकलिकाओं की वृद्धि को प्रारंभ करती है, अर्थात ऊपरी हिस्से को वृद्धि के लिए प्रेरित करती है कोशिका विभाजन करके। साइटोकाइनिन बीजों के अंकुरण को प्रेरित करते हैं। अगला है एब्सिसिक एसिड हार्मोन्स। यह एक वृद्धिरोधी हार्मोन्स है, अर्थात यह पौधों के वृद्धि को रोकता है। हमने देखा अभी तक पौधों की वृद्धि को बढ़ाने वाला हार्मोन्स, लेकिन एब्सिसिक एसिड जो हार्मोन्स है वह पौधों की वृद्धि को रोकता है। इसकी खोज जो है उन्नीस सौ इकसठ पैंसठ के बीच में कांस एडिकोट तथा बाद में वेरिंग ने की थी। एब्सिसिक एसिड के कार्य के बारे में जानते हैं। इसका पहला कार्य है एब्सिसिक एसिड पौधों की वृद्धि को रोकता है। यह वाष्पोत्सर्जन की क्रिया का नियंत्रण रंध्रों अर्थात स्टोमेटा को बंद करके करता है, अर्थात एब्सिसिक एसिड वाष्पोत्सर्जन की क्रिया को नियंत्रित करता है। यह बीजों तथा कलिकाओं को सुप्तावस्था में लाता है। हमने देखा साइटोकाइनिन हार्मोन सुप्तावस्था को अंकुरित अवस्था में लाता है, जबकि एब्सिसिक एसिड बीजों को सुप्तावस्था में ले जाता है। यह पत्तियों की झड़ने की क्रिया को नियंत्रित करता है। एब्सिसिक एसिड पत्तियों के झड़ने की क्रिया को नियंत्रित करता है।
एब्सिसिक एसिड पौधों में से फूलों एवं फलों के पृथक्करण की क्रिया का भी नियंत्रण करता है। एब्सिसिक एसिड पौधों से फूलों एवं फलों के पृथक्करण की क्रिया का भी नियंत्रण करता है। अगला है एथिलीन हार्मोन्स। एथिलीन गैसीय रूप में पाया जाने वाला हार्मोन्स है। हमने अभी तक देखा एसिड हार्मोन्स, अम्ल हार्मोन्स, क्षार हार्मोन्स, ये गैसीय हार्मोन्स है। एकमात्र गैसीय हार्मोन्स एथिलीन हार्मोन्स। इसके द्वारा पौधों की लंबाई में वृद्धि होती है, परंतु यह पौधों की लंबाई में वृद्धि को रोकता है। इसके द्वारा पौधों की लंबाई में वृद्धि भी होती है, परंतु पौधे की लंबाई को रोकता भी है। इस हार्मोन्स का निर्माण पौधों के प्रत्येक भाग में होता है। हमने देखा बहुत कई हार्मोन्स जो रहते हैं पौधों के पार्श्व भाग में पाए जाते हैं या ऊपरी हिस्सा या शीर्ष हिस्सा में पाए जाते हैं, जबकि ये पौधों के प्रत्येक भाग में पाए जाते हैं। एथिलीन हार्मोन्स के कार्य निम्न हैं। एथिलीन के द्वारा पौधों की चौड़ाई में वृद्धि होती है। यह पौधों की पत्तियों एवं फलों के झड़ने की क्रिया को नियंत्रित करता है। पौधों के विभिन्न भागों की सुप्तावस्था को समाप्त कर इसे अंकुरण के लिए प्रेरित करता है। एथिलीन हार्मोन फलों के पकने में मुख्य भूमिका निभाती है, अर्थात एथिलीन हार्मोन्स के कारण ही पौधों का फल जो है पकता है। यह एक प्राकृतिक गैसीय हार्मोन्स है जो कि पौधों में पाया जाता है। अगला है फ्लोरोजिन्स हार्मोन्स। फ्लोरोजिन्स हार्मोन्स का संश्लेषण पत्तियों में होता है, परंतु ये फूलों के खिलने में मदद करता है। अर्थात फ्लोरोजिन्स हार्मोन जो है फूल खिलाने वाला हार्मोन्स है। इस हार्मोन्स के द्वारा फलों का खिलना नियंत्रित होता है। अगला है ट्राउमेटिन। यह एक प्रकार का डाइकार्बोक्सिलिक अम्ल है। इसका निर्माण घायल कोशिकाओं में होता है, जिससे पौधों के जख्म भर जाते हैं। आज के वीडियो में हमने जाना पादप हार्मोन्स के बारे में, जो कि पौधों में पाया जाता है। सभी एग्जाम के दृष्टि से यह महत्वपूर्ण है पादप हार्मोन्स। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह का वीडियो पाने के लिए बेल आइकन की घंटी को भी दबा दें।